Resubmit US tax form कैसे फिल किया जाता है, उसका सही तरीका क्या है फॉर्म फिल करने का। तो उसके लिए सबसे पहले हम यूनाइटेड स्टेट टैक्स इन्फो का एक यूएसए टैक्स फॉर्म जो है उसे ओपन करेंगे। जैसे यहाँ पर हम इसे ओपन करेंगे तो हमारे सामने इस तरीके का फेस आएगा। तो यहाँ पर इंडिविजुअल को सिलेक्ट करके नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इंडिविजुअल पर सिलेक्ट करके नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा are you a citizen, यानी कि तुम यूनाइटेड स्टेट्स से रहते हो। तो अगर नहीं रहते हैं हम यूनाइटेड स्टेट्स तो नो करेंगे, अगर यूनाइटेड स्टेट्स से हैं तो यस करेंगे। तो यहाँ पर उसके बाद में आपको यहाँ पर दो फार्म मिलेंगे, एक मिलेगा डब्लू एट विन का मिलेगा और एक मिलेगा डब्लू एट ई सी आई का। तो सबसे पहले हमें अपना जो यहाँ पर फार्म भरना है, अगर आपके कोई बिजनेस चल रही है यूएसए के अंदर तो यहाँ पर डब्लू एट ई सी आई का भर सकते हैं। अगर आपका कोई भी बिजनेस वहाँ पर नहीं है तो डब्लू एट विन का ही भरना है। उसके बाद में start W eight BEN form open कर लेना है। जैसे आप इसे ओपन करेंगे आपके सामने इस तरीके का एक इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपका टैक्स एंटिटी है जो वो यहाँ पर फिल करना होगा। टैक्स एंटिटी में क्या क्या फिल करना होगा वो सारा मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। सबसे पहले आपका एड्रेस का नाम जो होगा वो ऊपर आ जाएगा। दूसरा यहाँ पर डी वी ए ये ऑप्शनल है, इसको छोड़ देना। अगर कोई बिजनेस है वो यहाँ पर फिल किया जाता है, अपने लिए ये ऑप्शनल है, इसे छोड़ देना है। नीचे कंट्री को अपनी कंट्री को सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मैंने यहाँ से इंडिया को सिलेक्ट कर लिया है। उसके बाद में आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आपसे टी आई एन एक होगा ऊपर वाला, ये भी ऑप्शनल है, नीचे वाला भी ऑप्शनल है। अगर चाहें तो टी आई एन वाले ऑप्शन में आप अपने पैन कार्ड को एंटर कर सकते हैं, यानी कि अपने पैन कार्ड नंबर को एंटर कर सकते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। जैसे कि यहाँ पर आपको अपने PAN card number T I N वाले में फिल करेंगे तो आपको अपने पैन कार्ड के जितने भी डिजिट हैं वो सारे डिजिट फिल कर देना है। उसके बाद में नेक्स्ट ऑप्शन आपके सामने इस तरीके का आ जाएगा, जिसमें आपको अपना एड्रेस वेरीफाई करना होगा। एड्रेस के लिए सिंपली आपको अपने इंडिया को सिलेक्ट कर लेना है। स्ट्रीट एड्रेस में आप अपना लोकेलिटी एरिया का नाम डाल देना है, जैसे कि उसके बाद में परमानेंट एड्रेस को चेक मार्क कर देना है। परमानेंट एड्रेस को ज़रूर से चेक मार्क कर लेना है। उसके बाद में ही इस फॉर्म को फिल करना है। अब यहाँ पर स्ट्रीट एड्रेस में आप अपने एरिया का नाम डाल देना है और दूसरा वाला ये ऑप्शनल है, इसको छोड़ देना है, इसमें कुछ भी एंटर नहीं करना है। ये टाउन सिटी में आप अपनी सिटी का नाम डाल देना है। यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट का नाम नहीं डालना है, आपको अपनी सिटी का नाम डालना है। जो आपके नज़दीक लगने वाली सिटी होती है उसका टाउन सिटी का नाम डाल देना है। पिन कोड में आपको अपनी एरिया का पिन कोड एंटर कर देना है और स्टेट में आपको अपनी स्टेट को सिलेक्ट कर देना है। जैसे कि यहाँ पर जिस भी जिस भी स्टेट से है वो सारी स्टेटें आपको यहाँ पर मिल जाएंगी और वो यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। इस तरीके से आपको ये जिस सारा फार्म है वो इसी तरीके से आपको फिल कर देना है। फिल करने के बाद आपको नीचे यहाँ पर ये चेक मार्क मिलेगा, इसको चेक मार्क कर देना है। उसके बाद में नेक्स्ट कर देना है। अगर पोस्टल और आपका परमानेंटली एड्रेस सेम है तब यहाँ पर चेक मार्क कर देना है, अगर नहीं है तो आप वहाँ पर अलग से एड्रेस भी फिल कर सकते हैं। उसके बाद में यस को मार्क कर देना, इंडिया को सिलेक्ट कर देना और यहाँ पर ऊपर की तरफ एक बॉक्स होगा, इस बॉक्स को ऊपर चेक मार्क कर देना। अब नीचे की तरफ देखिए, यहाँ पर अदर वाले पर क्लिक करके आर्टिकल 12 को सिलेक्ट कर लेना है और विड्रॉल वाले पर 15 रिड्यूस को सिलेक्ट कर लेना है। नीचे यहाँ पर चेक मार्क इस बॉक्स को कर देना है। उसके बाद में इस बॉक्स को चेक मार्क करेंगे, यहाँ पर आर्टिकल 7 सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर 0 सेलेक्ट कर लेना है। फिर नीचे यहाँ पर इसको चेक मार्क कर देंगे। नीचे यहाँ पर चेक मार्क करके इसको आर्टिकल 12 और इसको आर्टिकल 15 को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में इस बॉक्स को चेक मार्क करेंगे और नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। जैसे हम नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर यस नो का ऑप्शन आएगा, नो वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर बॉक्स को चेक मार्क करेंगे, नेक्स्ट कर देंगे। टैक्स रिपोर्टिंग आपके यहाँ से शुरू हो जाएगी। इसके बाद में ऊपर की तरफ जाएंगे, यहाँ पर पेपरलेस जो प्रोग्राम एग्रीमेंट है उसे रीड करना चाहें तो कर सकते हैं, नहीं रीड करना है तो सीधा चेक मार्क करके गो टू पेपरलेस पर अगर मंगाना चाहते हैं, अगर पेपर आप अपने पोस्ट के थ्रू मंगाना चाहते हैं तो उस पर क्लिक कर दीजिए, इसको चेक मार्क कर दीजिए और नेक्स्ट वाले पर क्लिक कर दीजिए। जैसे आप नेक्स्ट वाले पर क्लिक करेंगे, अंडर इस वाले को भी यहाँ पर आपको चेक मार्क कर देना है और नीचे की तरफ चलना है। नीचे की तरफ यहाँ पर इस बॉक्स को भी चेक मार्क कर देना है। यहाँ पर आपको अपनी ईयर्स डाल देना है, जिस भी ईयर्स में आप अपना टैक्स फॉर्म फिल कर रहे हैं। डे यहाँ पर आपको डाल देना है कि आपके कौन से दिन पर यहाँ पर अपना फॉर्म फिल कर रहे हैं, वो आपको यहाँ पर डेट फिल कर देना है। जैसे कि मैं 18 सितंबर 2024 को इस फॉर्म को फिल कर रहा हूँ, तो यहाँ पर 18 सितंबर 2024 मैंने इस तरीके से फिल कर लिया, 18 नौ 2024। अब नीचे की तरफ जाइए और नीचे की तरफ यहाँ पर ये दो बॉक्स मिलेंगे, यहाँ पर आपको ऊपर वाले बॉक्स को सिलेक्ट कर लेना है और सबमिट कर देना है।
पर आपने अपने फॉर्म को अप्लाई कर दिया, यानी उसको सबमिट कर दिया। जब आपने अपना यूएसएस टैक्स फॉर्म सबमिट कर दिया तो आप देखेंगे कि इस तरीके से आपके सामने यहाँ पर ऑप्शन आएंगे और नीचे की यहाँ पर ये नीचे की तरफ देख सकते हैं कि यहाँ पर अप्रूव लिखकर आ चुका है और नीचे यहाँ पर जो मैंने फॉर्म फिल किया है कितना मेरा क्लेम किया जाएगा वो मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ। यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर ये क्लेम हो चुका है। सारी चीज़ें यहाँ पर जो भी मैंने डॉक्यूमेंट फिल किए थे, जो भी मैंने अपना पैन कार्ड इसके साथ अपडेट किया था, अपलोड किया था, वो भी यहाँ से मेरा वेरीफाइड हो चुका है। तो इस तरीके से कर सकते हैं। और चलिए मैं आपको अपने मेल्स दिखाते हैं कि किस तरीके का यहाँ पर आपको मेल्स जो है वो रिसीव होंगे जब आपका ये फार्म जो है वो अप्रूव होगा। ही आपका फार्म जो है वो फिल हो जाएगा। फिल होने के बाद आपका फार्म जो सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा तो यहाँ पर आपके सामने your tax information has change लिखकर इस तरीके से आ जाएगा और यहाँ पर ये इस तरीके का आ जाएगा। जब उसके बाद में आपका फार्म अप्रूव होगा तो आपके सामने इस तरीके आपके सामने इस तरीके का मेल आएगा कि Google payment your tax information has been approve, your tax information has been approve इस तरीके से लिखकर आ जाएगा। व्यू टैक्स पे यहाँ पर क्लिक करेंगे, आप अपने गूगल एडसेंस के अंदर चले जाएंगे। तो यहाँ पर इस तरीके से आप लोगों को फार्म अप्लाई करना है और किस तरीके से आपको भरना है, मैंने सारा प्रोसेस आपको इस वीडियो में बता बता दिया है। अभी भी आपका किसी भी प्रकार का डाउट रह गया है तो आप मुझसे नीचे बेझिझक होकर कमेंट में कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। हम आपका रिप्लाई करने की, हर एक कमेंट का रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करेंगे। अगर आपको ज़रा सी भी इस वीडियो से कोई भी इन्फॉर्मेशन मिली हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर कर देना। Thank you your time, have a nice day.